कि इसे उठाने मत घोंगे इसका दिमाग कर फिर जुड़ा हुआ है रात भरी से जुला हुआ है मचलिया मेरा वेट कर रही है बहुत जोरों की भूग लगी है ए शारको सुबह सुबह मच्छी मत खाना डॉक्टर ने मना किया है यह किसी की नहीं सुनता मेरे भी नहीं और यह अच्छा नहीं है रुग जा रुग जा शारको मैं तरी हाथ जोड़ती हूँ पास में खाजाना पड़ा है उसमें सोना भरा पड़ा है मैं तुझे लेग चलूंगी बात में दम है चल्ड़ वो सामने वाली नीली जाली में है मैं पानी पती से करोड़ पती बढ़ आगे दे माल गोणी में मैडम जी आखे खोलिये वाव इंतर किने अच्छी हूँ मैडम जी है तो ये बेईमानी लेकिन मैं बनाओंगा बिर्यानी और गय भुक्षर इसे कहता है गाउबसा नहीं भीकारी पहले पहुँच गये कहा थाना यही रहती है अचार भी साथ लाया कशार अलेगा ब cater लाचार बिला देमबू के बंबून गए शार कुबएं टेंचिन मतलो बहुले तो मैं आप भी का गुलाम हो ओके कमें वो मालिक हे कया जिसका गुलाम नहों के रहे लिए बिर्यानी और मेरे लिए ओर मेरे लिए सिर्फ पनि है अरे जग क्यों करता है यह क्या है यह स्वाइमिंग पूल है और मालकिर मरीना आराम कर रही है इसे तो मैं यही आराम से खाऊँगा बड़े आराम से ऐसा कभी सोचना भी मत है शारको अरे बापरी यह क्या करने वाला है हो जब 500 किलो 50 किलो पर गिर है तो क्या होगा है उसके चटने बंजाएगे मुड़ है है मुरब्ब तुससे तो अच्छे काले को भी आ वाइफ वह तो ऐसी हम वोले तो तरी एसी की तैसी कुछ सदर्व टिंचर हो गाला फूसर जो हूं करो हुजूर नारियल ले का फटा फट? मुझे भूख लगी है बोले तो आप भी लाय हुजूर किदर है किदर है नारियल तुम पेड़ भाई मोले तो तीन का अडर है आप टेंचिर मतलो और रूख जाएंगे वाव मेरे पास एक आइडिया है वाई तुम तो घ्रेटो मुझे पता है कहा है मेरी हूर इतना टाइम लगता है खचुर सुरू हुजू हुजू बता मुरबा मैं या तू हुए तेरी कोपड़ी में भेज आया भाई हुआ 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 या शायद वह भी नहीं है जरा चेक कर लूँ उसका इडिया था बोलने तो पूरा इडिया मेरा था भाई सही कहा ना मैंने यह तेरा ही आइडिया था तुम दोने जूट बोल रहे हो इस खचुर को भी लेता अचा हाँ है सर्कीट बोलने तो मैं अकिला ही ठीक हूँ वह श चुम जा आ रहा है मैडम जी मज़ा तू अब आएगा अरे यह क्या कर दिया यह बहुत डेंगर चीज़ा है जाग ही जाग हो जाएगा माडम जी माडम जी माडम जी वाह मेरी मरी ना हाथ हाथ हा तो खाखरी छोड़ूगा आठीर मिल गई कई नहीं कई अबस अभी आए सद्यानाश ख़दाने का असली मालिक आगया यह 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 सपोर्ट है सोना सोना यह रहा मेरा सोना खुल जा सिम्सिम खाली है चलो आइस तुझे नहीं चलूगा पहले पकड़ तुझे माद दालूगा मुरत्वे वाउ तु तो दिन में सब्सक्राइशार को जेले नायल खाले पहले तो यह रहा हुजूर शाब बाश मेरे खजूर यह में फाइव और तो जापने बिन दंबू के पंबू पे यह मिस्टर आप कौन एक फिलकों से मेरा सोना कहा है तूने लिया है ना नए शरको ने लिया है उसने तो बंगला भी बना लिया तो फिर से गंगल होने वाला है पेट भर के खाले खाले बोले तो हवा भी खिलाओं थोड़ा कम कर आप इस टब्ले में मेरा सोना था कहा गया सोना एक मिर्डा बस यहीं बचा है मुझे उसूल करना आता है मेरा सोना चाल मेरे साथ सब्टी ले ले लो पचास रुबे की मज़दार सब्टी थैंक्डू एक दो तिन जाबाच चाज़ा पूरे पाट्साओ उजी भी एक दूगी शो मैडम जी आम मिसिंग यू है यू पाइसे रहे फटा फट चल दे निकाल घर क्या बहुत हो घर लाओ टाए कभी-कभी गधे को भी डैड बनाना पड़ता है उले तो बनाना पड़ता है वा अंद भला तो सब भला अच्छा है जिससे स्पीग बोट से बांधा जाता है वाव स्पीग बोट बुलाने के जर फिटम्टा तयार है येस मैडम जी आपने बुलाया शार को मझा की कराओ की कराओ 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 बापी पेट के लिए सब कुछ करना पड़ता है यह भी करूंगा यह बाबर जी भी है माली भी है हमाल भी है और अब उसका स्पीग बोट है अच्छा है कैसा लग रहा है मैडम जी बहुत देशा काओ वो लोग कितना मजा कर रहे हैं भाई वो देखो अरे यार मरीना और मैं साथ साथ स्की करेंगे वाँ आइडिया तरकीट मैं भी स्की करूंगा लेकिन भाई स्पीड बोट मैं बनूगा चलेगा अरे यह क्या बोट बनता है इंजन में प्रावलम यह अचा नहीं है हाँ यह अचा है बोले तो भाई टेंशन मदलो बोले तो वाटर पार्क में मेरा दोस्त है वो सुपर फास्ट है अरे सरकीट यह तो बिलकुल सर का हुआ है कौन भीया है हाई हलो डियर कम भीयर अब मैं अभी आ रहा है बताओ क्या हुआ क्या तुम मझे स्की करा सकते हो क्या भी मैनेजर के पास है डोंट वरी मैं मार लाया हूँ अरे शूर मत मचा गेट खुल गया डोंट वरी आम ओके इसका उपरी माला वाके खाली है बुल-बुल पांडे बिल्कुल रेड़ी क्या बातने है भाई कुछ करना पड़ेगा जरू चल मेरे बुल-बुल पांडे पीछा थे जरा धीरे थुला आइस्ता अरे अरे मैं तो फुक्या यार अब यह नहीं रुचेगा जेग और तेरा वाडर बालोन बहुत जल फटने वाला है है भाई बोले तो इसके अंदर हो क्या अरे तुम लोगों को कितनी मार बोला भाई को आपको पंचे करने पड़ेगा वाह इजट की बाल्ची खाली हो गए थांक्यू सर्कीट इजट की बाल्ची खिर से प्रूंगा अब देखना अब देखना अब बज़िए डोट बरी आइम ओके फस्सक्रास अब ही तुझे तेरा क्लास दिखाता हूं मुझ्छे रेस लगा जाओं इस समंदर में मुझ्छे रेस में धीते बताओ कि इस मंदर तुम्हारा है तचींग तचींग है कौन वाव अरे क्या यह क्रिस्मस ट्री है यह सफेद फूल है इसे हेपनोटाइज किया था जहाज पर बाम लगा दो जो हुकुम सरकार अरे यह मुझे भी लेट उबेगा हुआ यह मुझे मां जालेगा अरे बापने अरे रूपचा रूपचा यहर ऐसा क्यू कर रहे तू अरे मुझे तो छोड़ दे लेगता है आप यह बम भटने वाला है भाई टेंशन मतलमें आगया बोले तो डिफ्यूज होगे भाई वेरी गूड सर्किट वेवकूब बोम नहीं भटेगा लेकिन तू तो जरूर कटेगा इसे जोतिश ओक्टोराज ने बताया है कि वो नॉर्थ पोल में जाने वाली है हाय भीकारी भीकारी नहीं तेरे शिकारी पहुच गया भुकड अभी इसे मता चाखाता हूं जहाज अरे वो जहाज नहीं टापू है उसे उडाना होगा तुझे नहीं छोड़ूगा मरीना और तुझे नहीं छोड़ूगा जब तक मेरी सास है तुझे खाने की आस है वाह तू मेरे कितने पास है अम्मिशन पूरा हुआ सर। सज्ट्या नाश। लगता है जो दिश्की भविश्मानी सच होने वाली है। पूरा टापूर गया। उल्टा पूल्टा हो गया। जो जहां था वही पर जम गया। अच्छा हुआ या बुरा हुआ यह तो आपको सोचना है। इसा कहते हैं प्रॉपर शेडूल। जिख का पीछा करना था यह तो जो प्रॉपर शेडूल। और खुद के फोटोग्राफी करना दोनों एक साथ। अब मैं इनके फिल्म बनाती हूँ। अरे यह क्या। जिख तो खुद भी गिरा और सी लाइन का पिज़ा भी गिरा दिया। मज़ेदार है। अडम जी हस क्यों रही है। और जिख यह कौन सा तरीका है पिज़ा खाने का। मेरी हलत पर सबको बहुत हसी आ रही है न। अपना पिज़ा रखो अपने पास। मुझे नहीं खेलना तुमारे साथ। वाव। जितना हसना है हसलो। लेकर यह मत भूना कि हर किसी के दिन आते है यार। मैं यह MMS मेरे दोस्त को भीजती हूँ। यह फॉनी वीडियो देखके सबको मज़ा आएगा। चर्किट में आ गया। यह क्यों हसा। जग तेरा कॉमेटिव वीडियो पूरी दुनिया में फैल चुका है। आप्टर क्लब जॉइन कर लिया है क्या यार। शायर को किसी का मज़ाग बना आच्छा नहीं होता। मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा। जिद अंगल में हिस्सा ले रहा है क्या। शायर को मैं तुम्हें रायर धानी थाली समझता था। लेकिन तुम तो धाबे की थाली निकले यार। मेरा फ़नी वीडियो बनाके सब को भेज रहे हो क्यूँ। ओए बक्वास बनकर। तेरी हावान निकालने के लिए मुझे ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। यह ले निकाल दिया। शारको तुम्हे देख लूगा यार। ज्याद अब मत्हसो दाटों में मोचा जाएगी। चलो जीक एक सेलफी हो जाए। वाव शारको इतने सारे लाइक्स। देखो शारको जीक को कितने लाइक्स मिले हैं। इसे कहता है। उपर महर्बान तो गधा भी पहलवान। बोले तो आप दुनिया का फेमोस कॉमेडी एक्टर बन चुके हो भाई। इसलिए आपको रोज परफ्यूम लगाना। और साल में एक बार नहाना होगा भाई। कल तक सब जिसे फूल समझनत है। आज उस पर फूल बरसा रहा है। जादा हिलना डूलना नहीं होई। बुर्मा मरा बैलस बिगुड़ गाएगा। हाई फ्रेंड्स इतना प्यार बरसाने के लिए शुक्रिया। ओ मरीना नहीं मिलेगा मुझे चैन तुमें खाए बीना यार। लेकिन पहले जरा वाम अब तो कर लू। अब मैं बिल्कुल तयार हो गया हूँ यार। करने जा रहा है मरीना का शिकार। उसका कॉमेडी वीडियो बनाने के लिए औडियन्स भी है तयार। ओई बिना बैसन के पकोड़े तेरा तौफ फ्लोर खाली हो गया है क्या। जिक्ते गिरी होई हरकत सबको पसंद आई। मैं जीरो नंबर वन अपनी कॉमेडी से जीत लेता हूँ सबका मन। इतना प्यार देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया करम महर्बैनी। ओई तुम तो सूपर हिट भंगार स्टर मुनगे भाई। तेंक्यू सर्किट अब मैं वर्ल्ड फेमस हो जाओंगो यार। लगता है इसके कारेक्टर की तरह इसके दिमाग का पेच भी ठीला हो गया है। जो जितना जादा उपर उड़ता है वो उतनी ही तेल्जी से नीचे भी आता है। हाई मरीना मेरे स्टेंट देखो ना देखो मैं फिर से गिर गया हूँ। जग अब तेरी कॉमेडी में किसी को इंट्रेस्ट नहीं रहा। कोई बेची रहत से ज्यादा हो जाती है तो लोग उसे एवाइड करना शुरू कर देते हैं। आदम जी ये गुलाब का फूल आपके लिए मरीना में आ रहा हूँ। क्योंकि इसका नाम जग नहीं गर पड़े होना चाहिए था। देखो मुझे लग गया दोस्तों अब तो हसो। जिग यह सब तरी बेवा कोफी देखकर हारान है। मजबूरी में हस रहे है। है मरीना। इसका रहते मुझा नहीं खेला। लेकिन मुझे है तुम्हें खाना। जिग बंद कर बंद कर ओवर एक्टिन। जिग सब कुछ करना। लेकिन दुबारा सेरियस कॉमेडी मत करना। चलो बाहर खेलती हूं। इस बार सब जरूर हसेंगे यार। यह फिर से बोल करने लगा। मरीना। प्लीज मुझे देखके हसो ना यार। लगताई से हसाने के लिए मुझे कुछ तूफानी करना पड़ेगा यार। जिग तेरी इस कुरबाने का किसी पर कोई अशर नहीं पड़ने वाला। सिवाए पहाड के। अब तो मैंने अपने 32 सी भित्रवाली हसो ना। बसकर पगले रुलाएगा क्या। इन सब को अखिर हो क्या गया है। मेरा वीडियो सब ने डिसलाइक कर दिया। जिग अपने आशुआ की नदी को बहने से रोक ले। भाई की आखु में आशु मुझसे देखे नहीं जा रहे। मरीना और शारकु ने इने चने के पेड़ पर चड़ा कर ऐसा गिरा दिया। कि भाई खुद की नजर सही गिरगा। बोला तो भाई हम एट का जवाब पत्थर से देंगे ठीका भाई। तूने सही कहा सर्केट मैं अपने आशु जाया नहीं जाने दूँगा। भाई हम दोनों मिलकर इने सबुक सिखाएंगे। शरको मैं मरीना को खाने जा रहा हूँ। बहुर मत कर यार। ठीक है तो मैं जा रहा हूँ। फेमोस होने के लिए लोग ना जाने क्या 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 करते हैं। शरको के बिल्टर दिमाग में खत्रे का साहिरन बजा। मरीना को खाने की सारी तैयारी हो गई है यार। बुलो तो काली मिर्ज में छिलग दियो भाई। अब आएका मजा। तुझे मिलेगी सजा। यही ते मेरी चाल थी। तुझे मेरे पीछे दोडाने के लिए यार। बचाव मैं फिसल रहा हूँ। लोगता है हर फेमस कारेक्टर के पीछे सी लाइन कहां थे। वह ता मेकप है। अच्छा लग रहे हो शारको। अब यह वीडियो बच्चा बच्चा देखेगा। शारको तेरा वीडियो तो वर्ल्ड फेमस हो गया। दुनिया के कोने कोने से तुझे बहुत छारे लाइक्स मिलेंगे। अच्छा है। संदे हाई। संदे हुजा मंडे। संदे हुजा मंडे। आज तेरे सर पे पड़ेंगे थंडे। भाई बलो तो आज का प्लान क्या है। कंबढल सुर्कित पहले ये बता कैसे लगा तुझे मेरा स्प्रिक। वाले तो उट की सवारी। वाव। मानगा इपजा मचाब साइंटेस्ट साफ पकर दिया ट्विस्ट अचा ए मरीना तुझे खाने से मैं ठैकून काभी न रॉप हाँ हाँ तोने स्प्रेंग बनाई है न न प्रेंटिंग बनाई है प्रेवा मुव् अर्ण जजिग हाई या पेया प्यानो अच्छा है बाई बोले तो खाली केबिन क्या कहा किदेर है लगता ही से शेर खा गया अब ये सारी चीजे अपनी है बाई बोले तो फी का मुजिक डाउन्स करो बाई टेंशन मतलो पहले ये बता कि कैसा लग रहा हूं मैं बोले तो एकदम छोटे नवाव बाई जल्दी इतर ये देखो लड़की का पुतला माई बोले तो इसके बारे में को सोचना पड़ेगा आइडिया चल मेरे साथ पीच पर लड़की मैं आपके लिए डाल में कुछ काला है लेकिन डाल गौंसी है याद नहीं आ रही कौंसी दल छोड़ पूरी डाल ही काली है जल्दी कर वर्नाज दिक उसे लेकर हो जाएगा रफू चक्कर हाया मरीना कोई बात नहीं वैसे तुमने अपना दाम नी बताया अब लगाऊंगा सही निशाना किस प्राट का है ये लिकल लिकल देखना पड़ेगा मरीना कोजा भूल नहीं तो कहलाएगी यही सबसे बड़ी भूल ये तो ऐसे लग रहा जैसे वीडियो गेम खेल रहा हूँ तुमें बैटना था बोलागा फट्टी उतली माडम टिंशी मदलो ठीक से चला सरकेट बो लड़की का पुतला है कोई क्रेन नहीं है हाँ ऐसे अब उसे जंगल में लेके जा अच्छा है अब आएगा मजा चलो इस तरफ चलते हैं आइडिया फैल हो गया क्या बात है यह बिरे नहीं यह तो पथर हो चुका है यह मेरे साथ क्यों होता यार फंदे में लटकाऊँगा और तंदूर में पकाऊँगा और उसे मजे से खाऊँगा एकदम तयार हूँ मैं लगता है आगे उसे खाने में कितना मज़ा आएगा रस्ती खेचता हूँ जल्दी जाकर देखना होगा लगता है रॉंग नेंबर लगते हैं कोरिला हाँ यू तो ठीक हाँ लेकिन तू ठीक नहीं रहेगा तंदूर में पकाने वाले दिमाग का इलाज कर वाले अच्छा होगा यह तो मेरी मम्मी की पोटो लग रही है अरे कट जा कट जा कट जा कट जा कट गई बहुत जोर से लेगी यह कौर है मरीना उपर वाला देता है तो चपर भाड़ के देता है और अंबल तुझे भाड़ दो का रुक जा अरे चातक आए आज तो नहीं बचेगा हाँ आप कीजिए मुझे आपके प्यार चाहिए जरूरी है बोले तो नो टेंचिन लेकर याओ शारकों को पैर मिल गए जिक को मरीना लगता है जिक का सपना पूरा हो जाएगा लेकिन मरीना अपने सपने में खो गई है उसे मम्मी की याद आ रही है मम्मी की याद तो यह तु ही है जो मेरे पेट में होगी सुन ले मेरे जीदेची ऐसा नहीं हो सकता आखिर तु भाद कर जाएगा का एक तरब पीछा जिन्देजी भरना ही छोड़ूगा हाँ रुख जा जो दूसरों के लिए का ज्याक होता है एक दिन उसमें खुदी गिरता है थांक यू श तु वह लड़की तु म थे लड़की अगर मैडम जी को बतादिया था मैडम जी बहुत दुखी हो जाएगी क्या करू क्या करू कितने क्यूट लग रहे थे माडम जी बाहर निकल रहूँगा लेकिन थाग यार बी यहां कोई है यार अब यहां कोई है यार यार उसे आज मार ख़ादा है कप्टी सर्किट को नया खिलावना मिल गया है अब यह बोर नहीं होगा टेंशन भी नहीं लेगा वो तो पहले भी नहीं लेता था और मरीना को मम्मी की फोटो मिल गई यह भी अच्छा है और शारको का क्या मारीना के दिल में शारकों के लिए और थोली जगा बन गई इसे कहते है आल इस वेड यह अकेला लकड बगगा है जो गोड़े बेच कर सोता है हाँ यह धुआ कैसा हाँ इसे धुआ नहीं कोहरा कहते है धुआ हुआ तो क्या हुआ मरीना को देखकर आता हूँ अरे अंधा है क्या मैं अंधा नहीं तेरा टाइम गंदा है यह मैं कहां पहुँच गया यार तू हवा में है गद है अब जमीन पर यह मैं क्या देख रहा हूँ क्या कोई मुझे बताएगा यह लंबी सी चीज है क्या क्या यह समंदर का कुटूब मिनार है ओ बावडब बावडब अब ठीक है खंबे के पीछे दिखाई नहीं दे रही क्या करूँ क्या करूँ मैं हाँ आइडिया तोर दूगा तुछे भाई बोले तो टेंशन मत बहो स्वाल के जो मेरे और मरीना बीच में अब कोई नहीं आ सकता कोई नहीं तो कोई नहीं यह कोन आया मा कसम क्या कर रहा है बस देख रहा था कितना स्ट्रॉंग है चोकलेट खाएगा एनी टाइम अब बहुत मज़ेदार है येलो और वा कुलाड़े मुझा दो येलो वाह वाह बोले तो भाई को फिर पड़ी हाँ एकोव पीजा ले पकड़ अपनी चोकलेट्स और मैं चला वाह लगता है पिछले जनम में ये उड़ने वाली छिप के लिए था हाँ हाँ हम उस लाई था उसको गिरा देंगे सरकिच क्या बात है भाई टेंशन मतलो तू देखता चा इससे मैंने बड़े बड़े खंबो को किराया है ये क्या चीज है ताकत लगा रुग जा सरकेट रुग जा अले तो आप ही कौनसा आइडिया भाई तू रश्टी पकड़कर रख मैं वाँ जाकर देखता हूँ दोड़ ऐसा और ये पहुच गया है रस्थी तूट गई लेकिन बल नहीं गया रगता है ऐसे नहीं मानेगा इसकी अकल ऐसे ठिकाने आएगी मचली के साथ चारा भी खा गए अच्छा है बच्चा अब जरा समंदर का नजारा तो देखो क्या है जलपरी यह वही है क्या देखना होगा यह वही जलपरी है इसमें बहुत सारे जहाज को डुपोया है इसे खत्म करना होगा लेकिन इसका गाना खतरनाक है गाले गाले आखनी बार गाले मैं आच्चुका हूँ अकिसम अंकल चुप चापियन नेट मुझे देदो और आप जाओ खंबी में अकिसम सुहाना दिन है मरीना नौवल पड़ रही है लेकिन उसकी जान खत्रे में है क्या हुआ उसे उठा लेगा क्या हुआ जब तक मैं जिन्दा हूँ कोई मेरी मरीना को छूबी नहीं सकता भाग अंकल भाग मर गया मर गया माकसम कोला मुझे अब उछालना अत्याला कड़ बगगग अब देख मेरा कमाल यह आया तीसरा और आखरी मेरे कपड़े वह अरे यह क्या हाँ यह कौन बत्तमीज है यह बेल्ट तुम्हारी है यस यस थैंक्यू मेंचेन लाट अकसम उसका लाइट हाउस में बरबाद कर दूगा हाँ बोले तो निशाना सही है भाई जल धकमर हाँ तू तो कया बन गया नरम पिजा क्या बात है इसे यहां रख देता हूँ यह तो वापस आ रहा है सर किछ दिकरा भाई बोले तो दोनों बजगे भाई बूरी नेजर वाले तेरे मुख अला इस बार आर या तो पार कसीनों में टाइम वेस्ट मत कर मारीना की जान खत्रे में है अलड़ी तेरी कहाली खता माग सम अंकल इसे अपने सर पे पहन लो क्या करो क्या करो कुछ सूज नहीं रहा है अल्य बाई ना रहगी लाइट ना रहगा हाऊस यह तो को भाई तेरा जवाब नहीं सर किच वाई अर्य होना क्या है बिना लाइट के सारे जहाज रास्ता भटे के हैं ये स्काम बन गया है बोलो तो भाई आखिर ये हो क्या रहा है भाग ले सर बचा अपना नहीं बचा ये सब क्या हो गया लगता है उसी जलपरी की कर्टूथ है मां कसम नहीं छोड़ूगा इस पार मैं हार नहीं वानूगा जलपरी तेलार हो जा मेरे साथ चलने के लिए चल आजा एक्सक्यूज में अंकल कौन है अपने लाइठाउस में ब अब लाइठ लगाता हूँ येस और ले जा हाउस को अपने साथ शारकों ने कर दिया लाइठाउस में उजाला और अंकल को अच्छी तरह से धोडाला अच्छा है बहुत अच्छा बाई उटो बोले तो देखो तो सही लाइठाउस गैब मैं मरीना को देख सकता हू कहा गय हा मेरा पोज़न डाट है अर मैं हूँ माडम जी का बोडी का अरे बाप रही है रुक्षा चे डालूंगा फा डालूंगा मा डालूंगा ओओ वेओ